एक समय पर केंद्री प्रफन्यूक्ट पर दिल्ली आने वाले प्रशासनिक अधिकारियों और पुरिस अधिकारियों की खीड रहती थी होड लगी रहती थी क्योंकि उनको मालूम था कि यहां पर बेहतर माहोल और सुकून मिलता है साथ ही दिल्ली में आना उनके लिए एक सितारे की तरह होता था जो उनके केरियर में चारचान लगाता था लेकिन अचानक पता नहीं क्या हुआ कि खास तोर से पुलिस सेवा के अधिकारी दिल्ली आना ही नहीं चाहते हैं आईजी, डिआईजी और एसपी रेंग के अधिकारियों ने तो दिल्ली से जैसे किनारा ही कर लिया है एडीजी और डीजी रेंग के लोग ही यहां पर रिटायर्मेंट के लिए जरूर आ रहे हैं लेकिन पिछले एक साल के आकड़े जो गवाही दे रहे हैं उससे यह साफ हो गया है कि राज्यों से दिल्ली में पुलिस सेवा की अधिकारी नहीं आना चाहते हैं तो राज की बात में उठाते हैं इसी बात से परदा दिल्ली की आनबान शान वाली अपसरी छोड़कर अधिकारी क्यों राज्यों में टिका रहना चाहते हैं। राज की बात में करते हैं इस तर्थे का शित्रान वेशन लेकर उससे पहले देखते हैं कि आखिर 2020 में भारती पुलिस सेवा के कितने अधिकारी दिल्ली प्रत्नियुक्त पर आए। IG और DIG इस तर के एक-एक और SP रहें के मात्र दो अधिकारियों ने ही दिल्ली आने में दिल्चस्पी दिखाई थे। मतलब यह कि केन सरकार के मंत्रालेओं की दो बात जाने दें, ITBP, CISF, CRPF, BSF, यह जो केनरी अर्थ स्टैनिक सुरक्षा बन हैं, इनमें भी IG, DIG और SP रहें के अधिकारियों की कमी महसूस की जाने लगी है। थास तोर से, रिटायर्मेंट के करीब जो अधिकारी हैं, वो तो जरूर यहां पर आ रहे हैं, जिनको DG या EDG बनना है, लेकिन यह अधिकारी नहीं आ रहे हैं। जो हमने इसकी पड़ताल की, तो जो उससे बाते खुल कर सामने आई, आपको पता चलेगा, तो आप आश्चर चकित भी होंगे, और आपको हलका सा छटका भी लगेगा। जैसा कि मैंने शुरुवात में ही कहा कि दिल्ली में प्रत न्युक की नौकरी सुकून की मानी जाती थी, अच्छी लाइफिस्टाइल और बच्चों की पढ़ाई के लिहास से अधिकारी यहां आना चाहते हैं। दरसल मौजूदा के इन सरकार जिस तरह से काम करती है, उसमें जरा भी शितिलता अधिकारीों को भारी पढ़ती है। आराम या सुकून की तलास में दिल्ली आना चाहते थे, उनको समझ में आ चुका है कि मौजूदा निजाम में अब यह संभव नहीं रह गया है। इसलिए उन्होंने यहां से थोड़ा किनारा करना सुरू कर दिया है। कई वाकए ऐसे हुए कि PM मोदी 24 घंटे और ग्रह मंत्री हमिस्सा 24 घंटे काम करते हैं तो सीधे नियत समय पे कारवाई की अपेक्षा भी करते हैं। और जो इसमें एसफ़ल रहता है उस पर कारवाई भी होती है। दूसरी सबसे बड़ी बात कि जिस तरीके से केंद्र और राज सरकारों के बीच में सियासी तना तनी चलती है। उसमें कई बार अधिकारी मोहरा बनते हैं और पिस भी जाते हैं। इसलिए जो होम कारडर में IPS हैं और रंबी नौकरी बची हैं वहीं पड़े रहना चाहते हैं। राज की बात में इस अपते इतना ही मुझे दीजे इजाज़त लेकिन हर अभिवार रात आठ बजे देखना मत भूलिए राज की बात और तब तक देखते रिए ABP News आपको रखे आगे। झाल की पर्मै की बात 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 भूलिए Channel